Vidarbha और पूरे राज्य के श्रद्धालुओं के हित से जुड़े चामोर्शी तालुका के मार्कंडेश्वर मंदिर के जीर्णोद्धार कार्य की बुधवार को मार्कंडा में समीक्षा की गई। इस कार्य को गति देने के लिए पूर्व सांसद अशोक नेते एवं भाजपा अनुसूचित जनजाति मोर्चा की पहल पर आयोजित इस बैठक में पुरातत्व विभाग के अधीक्षक अरुण मलिक ने बताया कि इस कार्य में समय लग रहा है, क्योंकि यह कार्य पुरातत्व विभाग के नियमानुसार होना है।
नेता अशोक नेते ने इस कार्य को गति देने के लिए कुशल कारीगरों की संख्या बढ़ाने का सुझाव दिया। मार्कंडा मंदिर के सभागार में हुई इस बैठक में मलिक ने प्रतिक्रिया दी। किसी अन्य कार्य के लिए जनशक्ति और मशीनरी बढ़ाकर इसे शीघ्रता से किया जा सकता है, लेकिन चूंकि यह एक प्राचीन नक्काशी है, इसलिए यह सुनिश्चित करना होगा कि यह पत्थरों को तकनीकी रूप से तराश कर दिया जाए। पुरातत्व विभाग के अधिकारियों ने बताया कि कुछ ही कारीगर होने के कारण इस नक्काशी में समय लग रहा है। उन्होंने विश्वास व्यक्त किया कि यह कार्य थोड़ी देर से होने पर भी अच्छी गुणवत्ता का होगा। अशोक नेते ने इस पर कढ़ाई करने वाले कारीगरों की संख्या बढ़ाने का सुझाव दिया। इस समीक्षा बैठक से पहले सभी ने काम का निरीक्षण किया। पत्थर पर नक्काशी करने वाले कारीगर राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार से हैं और नेताओं ने उनके काम की सराहना की और काम में तेजी लाने को कहा। इस अवसर पर मुख्य रूप से भाजपा जिला अध्यक्ष प्रशांत वाकरे, जिला संघ चालक घिसुलाल काबरा, मार्कंडा देवस्थान अध्यक्ष गजानन भांडेकर, नगर सेवक एवं सरकार आघाड़ी प्रकोष्ठ जिला अध्यक्ष आशीष पिपरे, देवस्थान सचिव मृत्युंजय गायकवाड़, आदिवासी नेता रेवनाथ कुसराम, भाजपा युवा नेता नरेश अल्लासावर, अमोल इंचवार सेविकांत देवस्थान का आभार व्यक्त करते हुए बड़ी संख्या में सहयोगी शेंडे, पुरातत्व विभाग के अधिकारी एवं कार्यकर्ता एवं नागरिक उपस्थित थे। पिछले आठ वर्षों से चल रहा इस मंदिर का जीर्णोद्धार कार्य काफी समय से आंशिक रूप से रुका हुआ था। तत्कालीन सांसद अशोक नेते ने दिल्ली में पुरातत्व विभाग के अधिकारियों से चर्चा की और इस काम को फिर से शुरू करने की प्रक्रिया शुरू की। उसी समय हरणघाट के मुरलीधर महाराज और नागरिक मंदिर का काम शुरू करने के लिए उपवास करने के लिए कलेक्टर कार्यालय के सामने एकत्रित हुए। लेकिन अशोक नेता और तत्कालीन कलेक्टर संजय मीना ने कहा कि इस काम को दोबारा शुरू करने की प्रक्रिया हो चुकी है। इसके बाद मुरलीधर महाराज भोग लगाने के लिए मंदिर परिसर में ही बैठ गए। लेकिन अप्रैल माह में जब अशोक नेता ने पुरातत्व विभाग के अधिकारियों के साथ मंदिर के जीर्णोद्धार का काम शुरू किया तो सभी को राहत मिली। लेकिन चूंकि यह काम धीमी गति से चल रहा है, इसलिए पूर्व नेता अशोक नेते ने इसमें तेजी लाने के लिए यह बैठक ली। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ अभिषेक पांसे की रिपोर्ट।